दोस्तों, आज हम आपके लिए आलू से बनने वाली एक ऐसी रेसिपी लेकर आए हैं जिसे आप एक बार बनाकर खा लेंगे ना तो आप होटल और ढाबे को भूल जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। इसका टेस्ट इतना बेहतर है और बनाने में ये सबसे ज़्यादा आसान है। तो वीडियो को पूरा देखिए, काफ़ी मज़ेदार है। चलिए आज की न्यू रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें छोटे वाले आलू लेने हैं। दोस्तों, छोटे आलू की सब्ज़ी काफ़ी स्वादिष्ट बनती है, ये काफ़ी स्वाद वाली बनती है। इसे हमें अच्छे से छील कर धो लेना है और इसके बीच में हमें होल करने हैं। इस तरीके से होल करने से आलू जल्दी पक जाएंगे और जब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे तो सारा ग्रेवी का फ्लेवर इस आलू के अंदर आ जाएगा। काफ़ी मज़ेदार और बहुत ही चटपटी ये सब्ज़ी बनेगी। चलिए दोस्तों, इसके लिए एक फ्लेवरफुल मसाला बनाते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, दो हमने हरी इलायची ली है, एक छोटा टुकड़ा हमें दालचीनी का लेना है, साथ ही दो से तीन लौंग डालेंगे, लगभग छोटा टुकड़ा हमने जावित्री का डाला है, पाँच से छः हमने काली मिर्च डाली है और आधा चम्मच जीरा। साथ ही इसे ज़्यादा रिच बनाने के लिए हमने तीन से चार काजू और चार से पाँच बादाम लिए हैं और अब हमें इसे भून लेना है। दोस्तों, अब जैसे हम इसे भूनेंगे ना, इसका एक बहुत अच्छा फ्लेवर आने लगेगा और जैसे ये भून जाए, थोड़े से ठंडे हो जाए, हमें मिक्सर के जार में डालकर इसे पीस लेना है। तो ये हमारा बहुत ही शानदार मसाला बनकर तैयार हो जाएगा, जो सब्ज़ी को काफ़ी ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार बनाएगा। चलिए दोस्तों, अब आलू को हमें एक बड़े से मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र करना है। इसमें ये बनाया हुआ मसाला डाल देना है। साथ ही इसमें डालेंगे हम दो टमाटर जिसे मैंने पीस कर रख लिया है और यही डालेंगे। साथ ही मैं डालूंगी इसमें लाल मिर्च पाउडर, मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है। ये है धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर और ये है हरी मिर्च, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। साथ ही एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, आप लहसुन नहीं खाते हैं तो सिर्फ अदरक का पेस्ट डालिए। आधा कप मैंने फीकी वाली दही ली है, ज़्यादा खट्टा नहीं है। और ये है kasuri methi. साथ ही हमें इसमें हरा धनिया डालना है और तेल वन फोर्थ कप हम इसमें तेल डालेंगे। अगर आपको सरसों का तेल पसंद है तो आप वो भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और दोस्तों, ये हो गई जो लोग प्याज नहीं खाते हैं उनके लिए सब्ज़ी, लेकिन जो लोग प्याज खाते हैं वो उसमें एक प्याज डालिए रफली चॉप करके और साथ ही हमें इसमें ऐड करना है नमक। तो दोस्तों, जो लोग प्याज लहसुन नहीं खाते हैं वो इसमें से प्याज लहसुन हटा सकते हैं, तब भी बहुत अच्छी सब्ज़ी बनती है। सारी चीज़ें अच्छी से मिक्स कर लेने के बाद हमें इसे मैरिनेट करने के लिए रखना है आधे घंटे के लिए। तो मैंने इसे अच्छे से कवर कर लिया है। चलिए दोस्तों, इसे फ्रिज में रखते हैं। आधे घंटे के बाद हम इसे फ्रिज से निकालेंगे और आप देख सकते हैं आलू काफ़ी अच्छे से मैरिनेट हो चुके हैं और काफ़ी अच्छा फ्लेवर आलू के अंदर आ चुका है।
चलिए दोस्तों, अब हम इसे कुक करने के लिए कढ़ाई में डालेंगे। अब कढ़ाई में हमें तेल वगैरह कुछ नहीं डालना है, सीधे ये सारी चीज़ें हम कढ़ाई में ट्रांसफ़र करेंगे और इसे हाई फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए ऐसे ही पकाएँगे। जैसे जैसे आलू को हीट लगेगी वैसे वैसे सारा मॉइस्चर रिलीज़ होगा। तो हमने इसमें प्याज, टमाटर, दही जो डाली है ना, वो सारे के सारे अपना मॉइस्चर रिलीज़ करेंगे। और जैसे ही ये थोड़ा सॉफ्ट होगा, हमें इसे ढककर फिर से पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाना है। जैसे ही पाँच से छः मिनट हो जाए ना दोस्तों, हमें इसे फिर से चलाना है और इसमें हमें डालना है थोड़ा सा पानी, क्योंकि दोस्तों जो आलू हैं वो कच्चे हैं, उन्हें पकने के लिए काफ़ी मॉइस्चर की ज़रूरत पड़ेगी और धीमे धीमे आंच पर हम इसे पकाएंगे तो आलू का बहुत ही गजब का टेस्ट इस ग्रेवी में आएगा और ग्रेवी का सारा फ्लेवर आलू के अंदर चले जाएगा। और इस तरीके से हम इसे धीमी आंच पर 15 से 20 मिनट के लिए पकाएंगे। और फिर देखिए दोस्तों, इतनी गजब की, इतनी शानदार आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार होगी, जिसे खा लेंगे आप तो अपनी ज़िंदगी में कभी इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे। होटल और ढाबे को तो जाना ही भूल जाएंगे, ये इतनी गजब की बनती है। तो अगर आपको खाना बनाना नहीं आता है, आप बिगिनर्स हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको रोज़ सिंपल और आसान रेसिपी सिखाते हैं। अब दोस्तों आलू जैसे ही पक जाए, हमें इसमें जलता हुआ कोयला डालना है, ऊपर तेल डालकर हमें फ़ौरन ढक देना है और पाँच मिनट के बाद ढक्कन खोलना है। सारा स्मोकी फ्लेवर इसमें आ जाएगा। इस तरीके से आप चिकन और मटन की ग्रेवी भी बना सकते हैं, बहुत शानदार बनती है। तो ये हमारी अंगारा आलू की सब्ज़ी आपको कैसे लगी दोस्तों, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना क्रीमी है और ये इतनी अच्छी लगती है कि शाही सब्ज़ी को भी ये टक्कर दे दे, इतनी गज़ब की बनती है। ऊपर से हरा धनिया और फ्रेश क्रीम से इसे गार्निश कीजिए और अपने मेहमानों के सामने परोसिए, सब आपकी बहुत बहुत ज़्यादा तारीफ़ें करेंगे। अब दोस्तों हम बनाएंगे फुल्का रोटी। तो मैंने आटा पहले से लगा कर रखा है दोस्तों। अगर आपको रोटी को ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा फुली फुली बनाना है ना, तो आटे को आपको 10 से 15 मिनट के लिए मलना है, आधे घंटे का रेस्ट देना है। फिर आपको एक लोई लेनी है, उसे थोड़ा सा बेल कर उस पर तेल और आटा लगाकर अच्छे से पैक करना है और इसे बेलना है। छोटी-छोटी और पतली-पतली रोटियां बनाकर हमें इसे सेकना है। काफ़ी मज़ेदार रोटियां बनती हैं। बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कि हमसे रोटी तो फूलती ही नहीं, साथ ही वो काफ़ी हार्ड हो जाती है। तो इस तरीके से रोटी बनाइए दोस्तों, काफ़ी अच्छी बनेगी और फुली फुली बनेगी। अब जब आप इसे सेकें तो आपको आयरन का तवा लेना है और आपको इसे ज़्यादा देर तक तवे में नहीं रखना है। जैसे जैसे ये हल्की पक जाए हमें फ़ौरन गैस के ऊपर रखना है और इसे पकाना है। ये देखिए गुब्बारे जैसे फूल चुकी है।
और ऐसे रोटियां फूलती हैं ना, फिर इसके ऊपर आप घी लगाइए और ये देखिए दोस्तों, इतनी सुपर सॉफ्ट मुलायम रोटी बनती है कि खाने में मज़ा ही आ जाता है। तो कैसे लगी आज की हमारी ये आलू की सब्ज़ी और फुल्के वाली रोटी, कमेंट में ज़रूर बताना। रेसिपी अच्छी लगे दोस्तों तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलना। ये देखिए दोस्तों, होटल स्टाइल खाना घर पर बहुत आसानी से और कम बजट में बनकर तैयार हो चुका है। इतना मज़ेदार और लजीज लगता है कि जब आप इसे बनाएंगे तो ये मेरी गारंटी, आप इसे बार-बार बनाएंगी। तो इसी तरीके की रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।